bamboo shoots यानी कि हमारे यहाँ हम इसको वेस्टर्न उड़ीसा में बोलते हैं कड्डी। इसका दो तरह का RECIPE मैं आज आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। बहुत ही मज़ेदार RECIPE है। ये है बैंबू शूट का तवा भाजा और ये है बैंबू शूट का साग। इसमें ये साग का RECIPE है। इसमें मैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बैंबू शूट यूज़ की हूँ। कौन सा साग है, क्या है, पूरा वीडियो देखिए। Hello friends, welcome back to nandini's kitchen. आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। ये है बैंबू शूट का तवा भाजा। पहले हम ये RECIPE बनाएँगे, उसके बाद हम साग का RECIPE बनाएँगे। बैंबू शूट जो कि बहुत ही हेल्दी है, ये बैम्बू का एकदम नया नया निकला हुआ प्लांट रहता है छोटा छोटा, उसको लेके काट के प्रोसेस करके ये मार्केट में अवेलेबल होता है और इसको लेके हम साल भर के लिए स्टोर भी करते हैं। तो पहले मैं यहाँ पे ले ली हूँ bamboo shoots, उसको थोड़ा सा मैं धो के साफ़ कर ली, पानी निथर गया। उसके बाद मैं उसको ग्राइंडर जार में डाल के लहसुन, अदरक, हरी मिर्च के साथ मैं इसको ग्राइंड कर दूंगी। यहाँ पे मैं चावल का आटा भी लगाई हूँ, चावल का आटा दी हूँ इसको क्रिस्प करने के लिए, क्योंकि इसमें पानी का टेक्सचर थोड़ा सा ज़्यादा रह जाता है। और थोड़ा सा हल्दी दे के मैं इसको ग्राइंडर जार में मिक्स कर ली। अब इसके ऊपर मैं डालूँगी साबुत bamboo shoots जो कि हम ग्राइंड नहीं किए हैं, उसको मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और एक कच्चा आलू को मैं कद्दूकस करके इसमें ऐड कर रही हूँ। इसमें नमक भी मैं डाली हूँ और इसको क्रिस्प करने के लिए इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर। इसको सारे को हम मिक्स करके चटपटा बनाएंगे क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा सा खट्टा रहता है। यहाँ पे मैं अचार डाली हूँ, रेड चिल्ली जो मोटा वाला चिल्ली आता है ना, उसका अचार बनाई थी मैं, तो उसको भी थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। ग्रीन चिल्ली मैं ऑलरेडी डाली हूँ। ये थोड़ा सा चटपटा रहने से बहुत ही मज़ा आता है खाने में। अभी इसको हम पूरा मिक्स कर लेंगे और इसको हम तवे पर छोटा-छोटा टिक्की जैसा बना के तेल डाल के इसको क्रिस्प होने तक हम इसको बना लेंगे तवे पर। इसको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आप एक भी लगा सकते हैं तवे पर बड़ा सा, या मैं छोटा-छोटा लगाई हूँ। इसको हैंडल करना इजी रहता है और धीमे आंच पर हम इसको ऐसे क्रिस्प होने तक बना लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर रहता है इसमें। किस किस को पसंद नहीं आता है, लेकिन हमें बहुत ही पसंद आता है। राइस के साथ खाने में बहुत मज़ा आता है। वैसे भी खाली भी इसको आप खा सकते हैं। और ये तैयार हो गया हमारा क्रिस्पी बैंबू शूट का तवा भाजा। अब चलिए बनाते हैं दूसरा RECIPE. ये है एक साग का RECIPE जो कि चटनी जैसे लगेगा आपको, एकदम चटपटा। ये है अरबी का पत्ता का RECIPE. बहुत ही मज़ा आएगा इसको खाने में। अरबी का पत्ता थोड़ा सा एलर्जी क्रिएट करता है, इसके लिए हम इसमें डालेंगे इमली। ये बहुत ही ज़रूरी है, इसमें हम खटास के लिए इमली, अमचूर कुछ भी डालेंगे। और उसके लिए मैं यहाँ पे ली हूँ ये पम्पकिन। पम्पकिन को अच्छे से धो के साफ़ करके छिलका निकाल के इसको मैं पीसेस में काट ली हूँ। थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में पम्पकिन ली हूँ। इसमें डाल रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच, अ, बैंबू शूट, जो कि स्टोर किया हुआ बैंबू शूट है। इसका हल्दी डाल के फ्रिज में रखे हैं। और यहाँ पे मैं ली हूँ अरबी का पत्ता, जिसको कि छोटे-छोटे पीसेस में ऐसे कट कर लिए हूँ, धो के अच्छे से साफ़ करके। इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चीनी हम डालेंगे क्योंकि अरबी का पत्ता थोड़ा सा एलर्जी क्रिएट करता है तो हम बाद में इसमें इमली डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ तोरई, एक तोरई को छील के अच्छे से इसमें डाल रही हूँ। और प्रेशर कुकर में हम इसको कुक करेंगे दो तीन सीटी आने तक, क्योंकि इसको चटनी जैसे हमें बनाना है तो ज़्यादा गल जाए तो भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। और ये देखिए इसको मैं प्रेशर कुकर से निकाल चुकी हूँ। अब इसको हम तड़का लगाएंगे। इसमें मैं इमली पहले से ही नहीं डाली थी, अभी गरम गरम है, इसके अंदर मैं इमली डाल दूँगी। इसमें इमली सॉफ्ट होकर अच्छा से मिक्स हो जाएगा। एक लेते हैं हम कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाली हूँ सरसों का तेल। इसमें हम तड़का के लिए डालेंगे काले सरसों। सरसों चड़कने के बाद इसमें रेड चिली और ढेर सारा लहसुन। लहसुन को कूट के हम डालेंगे और लहसुन थोड़ा सा फ्लेवर आने के बाद, थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद हम जो साग को बॉईल करके रखे थे अरबी का पत्ता को, उसको इसके ऊपर हम डाल देंगे। इसका फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग आता है। आप एक बार ज़रूर बनाइए ऐसे, अगर आपको मिलता है कहीं। अगर बैंबू शूट नहीं भी मिलता है तो आप बिना बैंबू शूट का भी इसको बना सकते हैं। और ये तैयार हो गया हमारा अरबी पत्ते का चटनी बैंबू शूट के साथ। बहुत ही मज़ा आएगा खाने के लिए। आज ये बैंबू शूट वाला RECIPE आपको कैसा लगा ज़रूर बताना। ऐसे यमी हेल्दी और फटाफट बनने वाला RECIPE देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और ऑल बेल बटन में क्लिक करें नोटिफिकेशन पाने के लिए। फिर मिलूंगी।